लीसा हीडन एक भारतिय मौडल और अबिनेत्री है लीसा टीवी सूप इंडिया टॉप मौडल में जज के रूप में भी नजर आ चुकी है वे कई बिग्यापनों में भी काम कर चुकी है लीसा ने अपने बॉलिबूर करियर की सुरुआत फिल्म आईसा से की थी जिसमें वर सोनम कपूर के साथ नजर आई थी लीसा के करियर को सबसे बड़ा मोड देने वाली फिल्म का नाम क्वीन है इस फिल्म में लीसा ने कंगना के साथ सायक भूमे का निभाई थी लीसा हीडन का जन 17 जून 1986 को चैन्नाई में हुआ था उनके पिता वेंकट मल्याली हैं तो उनकी मा अन्ना हेडन आस्ट्रिलिया मूल की है उनकी एक बहन भी है जिसका नाम मल्लीका हेडन है लीसा हेडन ने साल 2016 में लालवानी से साधी कर ली लीसा के दो बेटे भी हैं लीसा योगा टीचर बनना चाहती थी लेकिन दोस्तों के कहने पर उन्होंने मॉडलिंग पर ध्यान देना शुरू कर दिया लीसा ने जीवन की Państwo 30 साल विदेसों में ही बिताय उन्होंने मॉडलिंग करियर आस्टिले में शुरू किया बॉलिबूड में करियर बनाने के लिए वह 2007 में भारत आई लेला ने अपने बॉलिबूड करियर की सुरुआत फिल्म आईसा से किया मगर लीसा को जिस कामियाबी की तलास थी वह जिलाई फिल्म क्वीन में यह फिल्म बॉक्स आफिस पर सफल साबित हुई इस फिल्म में लीसा की अबिने को दर्सकों ने सराहा वह फिल्म दा सौकिन में भी नज़र आई इस फिल्म में अकसे कुमार, अनुपम खेर, अनु कापूर और प्यूस मिसरा जैसे कलाकार मुखे भूमिका में थे उन्होंने करन जोहर की फिल्म एदिल है मुस्किल और मिलन लूत्रा की फिल्म बातकाहों में भी नज़र आज चुकी है उनकी पर्मुप फिल्मे हैं आईसा, रासकल्स, ट्वीन, आउसपुल 3 और दा सौकिन